Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेके आई हूँ और आ, अभी समर है तो समर में वाटरमेलन तो सभी लोग लाते हैं, खाते हैं और छिलकों को फेंक देते हैं। तो छिलका फेंकने से पहले ये वीडियो आप ज़रूर देखना, एक बार आपके बहुत काम का वीडियो है और इससे आप बना सकते हैं बहुत ही अच्छा और हाँ यूज करने के लिए tutti frutti. तो मैंने आज वाटरमेलन के छिलकों से बनाया है tutti frutti, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। प्रोसेस थोड़ा लंबा है लेकिन आप यकीन मानिए बहुत अच्छा बनता है, बिल्कुल मार्केट जैसा। आप इसको केक में, बहुत सारे ड्रिंक्स में आप इसको यूज कर सकते हैं, घर का बना हुआ। ये tutti frutti बनाते समय एक चीज़ आप मिलाइए और इसकी खुशबू आप देखिए कितनी अच्छी होती है। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया है। तो tutti frutti बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ये वाटरमेलन। वाटरमेलन जो है आप इसको खा लीजिए और छिलका आप ज़्यादातर क्या करते हैं, फेंक देते हैं, तो आप फेंकिए नहीं। या और ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा वाटरमेलन है, तो बहुत एकदम रसीला है। तो मेरा सोचा कि चलिए मैं इसका एक रेसिपी शेयर करती हूँ आपके साथ, जो कि बहुत ही यूज़फुल होती है और हाँ हमेशा हमें कुकिंग में काम आती है। कभी हमें केक बनाना है, कभी ड्रिंक्स बनाना है, उसमें भी हम इसे यूज कर सकते हैं। बच्चों को ऐसे भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आपको कट करना है, तो आप देख सकते हैं ये साइज़ रखना है, बहुत छोटा नहीं करना है क्योंकि छोटा कर देंगे तो ड्राई होने के बाद हो जाएगा। तो यहाँ पे ये मुझे बीच का पार्ट लेना है और ये जो रेड पार्ट दिख रहा है वो निकाल देना है। तो थोड़ा बहुत रह जाता है तो कोई बात नहीं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन हमें बहुत अधिक रेड पार्ट को नहीं लेना है। तो इसमें आप देख सकते हैं मिक्स है, थोड़ा वाइट है, थोड़ा ग्रीन है। तो इस तरह से करके मैंने सारे निकाल लिए हैं। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम पानी गर्म कर लेंगे, अपनी क्वांटिटी के हिसाब से पानी डाल देंगे। इतना पानी डालेंगे कि वो हमारा जो वाटरमेलन जो कट करके लिया है वो डूब जाए। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले इसको हमें पानी में उबालना है। उबालने के लिए हमें इसको सेवेंटी परसेंट बॉयल करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम चेक कर लेंगे, ये बॉयल हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कट हो रहा है हल्का सा, तो मीन्स कि ये अभी हो गया, लगभग दस से पंद्रह मिनट लगता है इसको सेवेंटी परसेंट होने में, क्योंकि थोड़ा टाइम तो लगता है। तो इस तरह से होने के बाद हमने देखिए इसको ड्रेन कर लिया है। अब हम लेंगे एक बाउल पानी और एक बाउल शुगर। तो क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसकी हमें बनानी है थोड़ी सी इसको चाशनी जैसा। तो यहाँ पे चीनी पिघल जाएगी और थोड़ा सा हो जाएगा। तो फिर हम इसके अंदर जो हमने ड्रेन करके रखा है वाटरमेलन ये वाला, इसको हम उसके अंदर डालेंगे। इसको हमें अब चाशनी के अंदर अच्छे से पकाना है। हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये पूरे अच्छे से नहीं हो जाए। तो यहाँ पे देखिए चाशनी अच्छे से उबल गई है तो अब हम इसके अंदर डाल दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे हम डाल देंगे और उसके बाद चाशनी के अंदर भी हमें इसको 10 से 15 मिनट तक पकाना है। इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से इसके अंदर हो नहीं जाता है। तो यहाँ देखिए चाशनी के अंदर अच्छे से ये पक रहा है। तो अब आ गया है ये सीक्रेट। सीक्रेट ये है कि इसके अंदर हमें वेनिला एसेंस डालना है। वेनिला एसेंस डालने से क्या होगा कि हमारी tutti frutti में एक अच्छा सा खुशबू भी आएगी जब भी हम इसको बनाएंगे। या तो फिर आप इसके अंदर केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप एक वन स्पून यहाँ पे डाल दीजिए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है, उससे क्या है कि एक अलग सी इसके अंदर खुशबू आएगी जो कि बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए ये हो चुका है। अब अब हम इसे क्या करते हैं, बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हमें जितने कलर के बनाने हैं उतने बाउल हमें लेने पड़ेंगे। तो मेरे पास दो कलर हैं अवेलेबल हैं, ऑरेंज और ग्रीन। तो मैं बस दो ही कलर लूँगी और उसी को बनाऊँगी, एक कलर मैं सिंपल रखूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बाउल में डाल लिया है और थोड़ा-थोड़ा चाशनी के साथ ही हमें डालना। अब मैंने यहाँ पे लिया है ग्रीन फूड कलर, तो ग्रीन फूड कलर और यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर। अब हम इसको इसके अंदर डाल देंगे। क्वांटिटी के हिसाब से आप कलर को कितने में कलर आ जाएगा उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ लिया था इस वन बाउल के लिए और मेरे पास ड्राई था, ये लिक्विड भी आता है जो आपके पास हो वो आप उसके अंदर थोड़ा पानी डाल के मैंने इसको कर लिया है। तो ये मेरे तीन कल, दो कलर के हो गए और एक मैंने सिंपल रखा हुआ है। तो यहाँ पे इसको हम करने के बाद फिर हम इसको जो है कम से कम ओवरनाइट के लिए इसको हम रख देंगे या तीन से चार घंटे के लिए भी आप रख सकते हैं। और अगर आपको अगर ओवरनाइट रखना है तो आप फ्रिज के अंदर रख दीजिए, उससे क्या होगा कि बहुत अच्छा रहेगा। और मैंने तो फ्रिज के अंदर ही रखा था, तो ओवरनाइट रखने के बाद फिर सुबह मैंने निकाल के इसको देखिए ये ये मैंने मिक्स कर लिया है। तो सबसे पहले मैंने मिक्स किया था, फिर मैंने फ्रिज में रखा था और ये जो है सिंपल वाला है। तो अब हम इसे ऑरेंज कलर डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मेरे ती, तीन कलर, यहाँ पे अगर और कोई कलर हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये दो कलर ये मैंने देखिए निकाल लिया है। और इसको हमें फिर क्या करना है, सुबह में मैंने निकालने के बाद फिर हम इसे ड्रेन करेंगे फिर से वापस से। तो यहाँ पे एक बाउल लिया है और बाउल पे मैंने यहाँ पे ये डाल दिया है। तो अभी आप देख सकते हैं कितना अच्छे से कलर को के अंदर अच्छे से, जितना ज़्यादा आप चाशनी और कलर के अंदर आप रखेंगे उतना कलर अच्छा आएगा।
तो यहाँ पे आप देखिए अच्छा सा कलर भी आ गया है और इसे हमने साफ़ कर लिया है। अब हमें इसको दूसरे वाले को भी इसी तरह से हम ड्रेन कर लेंगे। तो देखिए ऑरेंज कलर भी कितना प्यारा सा आया है, बहुत प्यारा कलर आया है। तो यहाँ पे ये भी मैंने ड्रेन कर लिया है। इसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलेंगे। उसके बाद हमें इसे सुखाना है। तो इसको आप धूप में सुखाएंगे तो एक दिन में सूख जाता है और अगर आप इसको फ़ैन में सुखाएंगे तो कम से कम इसको चौबीस घंटे से तीस घंटे तक लग सकते हैं। तो यह मैंने थाली में डाल लिया है और ये थोड़ा मैंने इसके प्लेट में डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको सुखाएंगे। ये मैंने थोड़ा यहाँ पे रख दिया है। तो अब इसको मैं सुखा लूँगी। सुखाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसको धूप में सूखने के लिए रख दिया है और इस तरह से आ, आ, यहाँ पे आप देखिए अब ये सूख चुका है। तो 24 दोनों ही देखिए एकदम ड्राई हो गए हैं और बहुत अधिक ड्राई भी नहीं करना है, थोड़ा सा ऐसा रखना है ताकि वो आ, मतलब आप रखेंगे और फिर आप इसको बॉक्स में भर के और आप फ्रिज के अंदर इसको रख दीजिए। तो अभी आपको मैं दिखाती हूँ कैसा करना है। देखिए ये बहुत अधिक भी नहीं सूखा है, बस ये है कि हमारे हाथों में चिपकना नहीं चाहिए, ड्राई एकदम होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये tutti frutti बन के रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स आपको मेरी tutti frutti बनाने की अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स लाइक ज़रूर किया कीजिए, लाइक कर, करते हैं तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। और फ्रेंड्स पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर करें, बहुत ही यूजफुल वीडियो है ताकि वो भी इस वीडियो को बना देखकर बनाएं और यूज़ करें। तो फ्रेंड्स चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care.